StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों 2018 में अमेरिकन टेलीविजन में कुछ ऐसा देखने को मिला जो शायद पहले कभी ना हुआ था। केबल न्यूज़ नेटवर्क यानी सीएनएन द्वारा होस्ट किए गए इस टाउन हॉल में 7000 की एक लाइव ऑडियंस और टीवी पे देखने वाले लाखों लोगों ने अमेरिकन डेमोक्रेटिक एक्सरसाइज का एक जीता जागता उदाहरण देखा। 17 साल के स्टूडेंट कैमरन कैस्की ने रिपब्लिकन सेनेटर मार्को रूबियो से बेझिझक एक सवाल पूछा, क्या वो America के नेशनल राइफल एसोसिएशन यानी एनआरए से डोनेशन लेना बंद करेंगे या फिर नहीं? कैस्की अकेला नहीं था। रूबियो के चले जाने के बाद जब एनआरए यानी नेशनल राइफल एसोसिएशन के स्पोक्स पर्सन डाना लुइश स्टेज पर आई तो उन्हें भी ऐसे तीखे सवालों का सामना करना पड़ा। 18 साल की स्टूडेंट एमा गोंजालेज ने न सिर्फ ऑटोमेटिक वेपन्स के लीगल मॉडिफिकेशंस पे सवाल उठाए, बल्कि डायना को यह भी याद दिलाया कि वो अपने खुद के बच्चों के फ्यूचर को दाव पे लगा रही थी। सबसे अहम सवाल शायद हिस्ट्री टीचर डायने वोल्क रोजर्स का था। अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन का सेकेंड अमेंडमेंट ये कहता है कि फ्री स्टेट की सिक्योरिटी के लिए एक वेल रेगुलेटेड मिलिशिया की ज़रूरत है। रोजर्स डायना से ये जानना चाहती थी कि क्या एक 18 साल के लड़के को रिस्पॉन्सिबल आर्म्ड मिलिशिया कहा जा सकता है। अमेरिकन पॉलिटिशियंस के लिए टाउन हॉल में पार्टिसिपेट करना कोई नई बात नहीं है, पर आमतौर पे ये टेलीविज़न पे लाइव ब्रॉडकास्ट नहीं होते, ना ही इनमें स्टूडेंट्स का पार्टिसिपेशन कॉमन बात है, खासकर उन स्टूडेंट्स का जो हाल ही में एक ऐसे ट्रेजेडी से गुजरे जिनका सदमा शायद उनको ज़िंदगी भर सताता रहेगा। कैस्की, एमा और रोजर्स पार्कलैंड के Marjory Stoneman Douglas high school के उन सारे स्टूडेंट्स और टीचर्स में से थे जिनके लिए 14 फरवरी 2018 की सुबह एक दुखद सफ़र से कम नहीं था। वैलेंटाइंस डे का वो दिन यूएस मास शूटिंग्स के लंबे इतिहास का पार्ट बन गया जब 19 साल के निकोलस क्रूज ने 17 लोगों को गोली से मार दिया। पर ये मास शूटिंग्स America के गन प्रॉब्लम का सिर्फ एक हिस्सा है। यूएस में हर साल फायर आर्म से हजारों लोगों की जानें जाती हैं, चाहे वो होमिसाइड हो या फिर सुइसाइड। फॉर एग्जाम्पल 2019 में 10,258 लोग गन वायलेंस का शिकार हुए। इनमें से सिर्फ 73 विक्टिम्स मास शूटिंग में मारे गए। 2020 में फायर आर्म से हुए सुसाइड विक्टिम्स का नंबर था 24,000। इन फिगर्स को देख के ये हैरानी होती है कि जहां दुनिया के दूसरे देशों के लॉज सिटीजन्स को बुलेट से बचाने की कोशिश करते हैं, वहीं यूएस गवर्नमेंट इन्हीं लॉज के ऊपर गन राइट्स को प्रायोरिटाइज करते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? क्यों हर साल हो रहे गन वायलेंस के बावजूद America में गन कंट्रोल लागू करना इतना मुश्किल है?
ऐसा कैसे हुआ कि ये हथियार अमेरिकन्स के लिए उनका फंडामेंटल राइट बन गया? आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों पे चर्चा करेंगे और इसके पॉसिबल सॉल्यूशंस को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो यूपीएससी GS2 के इंटरनेशनल रिलेशंस और गवर्नेंस और GS3 के सिक्योरिटी सेक्शन में पूछा जा सकता है। इसके बारे में हम वीडियो के अंत में और भी बात करेंगे, पर फिलहाल के लिए बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। दोस्तों, इंटरप्शन के लिए माफ़ी, पर यह कोई ऐड नहीं है। बस आपसे एक ऐसी इंफॉर्मेशन साझा करनी है जिसकी मदद से हम एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाने की तरफ एक इंपॉर्टेंट कदम उठा रहे हैं। studyiq ने अपना UPSC pre plus mains live foundation batch start किया है, जिसमें आपको सारा का सारा कंटेंट लाइव दिया जाएगा। 900 प्लस आवर्स का live content, one to one mentorship, current affairs programs, prelims के practice questions, mains answer writing practice और भी बहुत कुछ। मात्र 19,499 की डिस्काउंटेड प्राइस पर अगर आप AG live coupon code use करते हैं। दोस्तों, अगर आप या फिर आपके दोस्त या भाई बहन कभी भी यूपीएससी का एक सीरियस अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो I don't think कि इससे बेहतर मौका फिर कभी मिलेगा। एंड जस्ट टू मेंशन, ये प्राइस लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है, तो कुछ ही समय में आप इन प्राइसेस में एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखेंगे। दोस्तों, क्लासेस की शुरुआत फर्स्ट ऑफ अगस्त शाम छः बजे से हो रही है, तो अब आप भी AG live coupon code use करके अपनी यूपीएससी की तैयारी को भारत के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ studyiq के फाउंडेशन बैचेस का सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। इस बात से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगी। अब आप अपना वीडियो देख सकते हैं, but don't forget to use AG live, otherwise you will say कि बाकी लोगों को कम रेट्स पे ये कोर्स मिला है। बाकी सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, यूएस के इस gun culture का रूट 1861 से 1865 तक चलने वाली अमेरिकन सिविल वॉर तक ट्रेस किया जा सकता है। सिविल वॉर खत्म होने के बाद गन मेकर्स के पास सरप्लस गन बचे थे, जिसके लिए वो पीस टाइम कस्टमर्स ढूंढने लगे। उन्होंने किराने की दुकानों को गेहूं और चीनी के साथ साथ हैंडगन्स बेचने के लिए भी कन्विंस कर लिया। न्यूज़पेपर एड्स के थ्रू इस आइडिया को प्रमोट किया गया कि गन्स की वजह से ही लड़के असली मर्द बन पाएंगे। और फिर क्या था, प्राइवेट गन ओनरशिप तेजी से बढ़ने लगी। सिविल वॉर के एंड तक स्लेवरी भी अबॉलिश हो गई थी, पर इससे आर्म्ड ग्रुप्स फॉर्म होने लगे, कुछ ऐसे जो नए आज़ाद ब्लैक लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाए गए थे और दूसरे उन्हें टेरराइज करने के लिए। लुसियाना के वाइट लीग जैसे सुप्रीमेसिस्ट मिलिट्री ग्रुप्स गन्स का इस्तेमाल कर ब्लैक मैन को कभी थ्रेटन या कभी मर्डर तक कर देते थे ताकि वो वोट ना दे सकें। इस वक्त आपके मन में हॉलीवुड की वो मूवीज चल रही होंगी जहां किसी वेस्टर्न टाउन में सूट बूट पहने गन कैरी करता हुआ अमेरिकन हीरो धूल की बादलों से उभर कर अपने दुश्मनों के सामने आकर खड़ा होता है। पर कई हिस्टोरियंस इसे एक मिथ मानते हैं।
यूसीएलए के लॉ प्रोफेसर एडम विंकलर जेडी का मानना है कि टॉमस्टोन, डेडवुड और डॉज जैसे फ्रंटियर टाउन्स में गन कंट्रोल लॉज काफ़ी स्ट्रिक्ट थे। हफिंगटन पोस्ट के लिए लिखे आर्टिकल में प्रोफेसर एडम कांसस स्टेट के डॉज सिटी का जिक्र करते हैं, जहां बिलबोर्ड पे लिखा हुआ होता है कि फायर आर्म्स कैरी करना सख्त मना है। इनफैक्ट अर्ली 1990s तक 43 स्टेट्स में पब्लिक स्पेसेस में फायर आर्म्स कैरी करना लिमिटेड था या फिर कहीं ना कहीं बैंड था। 1968 में जाके गन कंट्रोल एक डिसीजिव इशू बना, जब former president John F Kennedy, Malcolm X, Martin Luther King Junior और रॉबर्ट एफ कैनेडी जैसे प्रोमिनेंट अमेरिकन फिगर्स के हत्या के बाद federal gun control act introduce किया गया था। इस लेजिस्लेशन के through inter state fire arm sale पे लिमिटेशन लगाई गई, पर टाइटर गन कंट्रोल की मांग करने वाले लोगों का कहना था कि ये काफ़ी नहीं है। लेट 1990s तक गन राइट्स को सिक्योर करने के लिए डर एक सेलिंग पॉइंट बन गया। 1999 के एक पोल में ज़्यादातर गन ओनर्स ने बताया कि वो हंटिंग और टारगेट शूटिंग के लिए गन्स इस्तेमाल करते हैं। सिर्फ 26% सेल्फ डिफेंस के लिए गन्स ओन करते थे। पर नेशनल फायर आर्म सर्वे के मुताबिक 2015 में ये नंबर 63% तक पहुंच गया। 2014 एनल्स ऑफ इंटरनल मेडिसिन के एनालिसिस की माने तो सेल्फ डिफेंस के लिए गन्स का इस्तेमाल काउंटर प्रोडक्टिव है, क्योंकि गन का एक्सेस सुसाइड के रिस्क को ट्रिपल कर देता है और होमिसाइड रिस्क को double. American journal of public health के एक स्टडी के मुताबिक अब्यूजिव पार्टनर के साथ रह रहे एक औरत के लिए उसके मर्डर होने के चांसेस 5 गुना तक बढ़ जाते हैं अगर उसके पार्टनर के पास गन हो। पर इन स्टडीज़ को नज़रअंदाज कर जैसे जैसे सेल्फ डिफेंस का आर्गुमेंट बढ़ता गया, वैसे वैसे फायर आर्म्स पर रिस्ट्रिक्शंस घटते गए। जहां 1990s में पब्लिक स्पेसेस में सीक्रेटली गन कैरी करना 16 स्टेट्स में लीगल था, वहीं 2013 में सारे 50 स्टेट्स में सिविलियंस को हिडन गन्स कैरी करना अलाउड था। इस बदलते गन कल्चर में टेक्नोलॉजिकल चेंजेस का भी एक बड़ा रोल रहा है। नई टेक्नोलॉजी के सहारे छोटे हैंडगन्स बनाए जा रहे हैं जो ज़्यादा लीथल है। फॉर एग्जाम्पल 450 डॉलर का Smith and Wesson M and P Shield 2.0 pistol जो 6 इंचेस लंबा है, जिसमें 15.9 mm कार्ट्रिजेस होती हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आजकल बच्चे भी अपने फायर आर्म्स खुद बना सकते हैं, जैसे 2.5 पाउंड का 0.22 कैलिबर क्रिकेट। इसका गन स्टॉक पिंक के कई शेड्स में आता है और उन पे यूजुअली एक अमेरिकन फ्लैग के पिक्चर के ऊपर अमेंडमेंट लिखा हुआ होता है, यानी सेकेंड अमेंडमेंट, जिसके बारे में हमने पहले ही बात की है। America के Gun Problem को समझने के लिए सेकेंड अमेंडमेंट को समझना काफ़ी ज़रूरी है।
दोस्तों, बाकी कई कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की तरह सेकेंड अमेंडमेंट का भी ये रोल है कि वो फेडरल गवर्नमेंट द्वारा पास किए गए रेगुलेशंस पे लिमिटेशंस लगा सकता है। 1791 में जब से सेकेंड अमेंडमेंट रेटिफाई हुआ, तब से स्कॉलर्स और लॉयर्स उसके स्कोप पे डिबेट करते आए हैं। हमें याद रखना चाहिए कि जब सेकेंड अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था, तब यूएस के पास कोई स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी, इसीलिए स्टेट के डिफेंस के लिए आर्म्ड मिलिशिया को मोबिलाइज करना जरूरी था। कई एक्सपर्ट्स ऐसे हैं जो गन राइट्स के फेवर में हैं, क्योंकि उनका मानना है कि उन्हें फायर आर्म्स यूज करने की कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है। पर कुछ ऐसे हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के इस इंटरप्रिटेशन को नकारते हुए टाइटर gun control को सपोर्ट करते हैं। लेकिन कई एक्सपर्ट्स ये दावा करते हैं कि अगर गन वायलेंस को रिड्यूस करना है तो फोकस सेकेंड अमेंडमेंट पे नहीं बल्कि स्टेट लेजिस्लेचर्स पे होना चाहिए। ड्यूक लॉ स्कूल के प्रोफेसर जोसेफ ब्लॉशर का मानना है कि America के अलग-अलग स्टेट लॉज सेकेंड अमेंडमेंट के लिए एक बफर जोन की तरह काम करते हैं। इसका मतलब यह है कि लॉज सिटीजन्स को गन रिलेटेड एक्टिविटीज से काफ़ी प्रोटेक्शन देते हैं, जो सेकेंड अमेंडमेंट में भी रिक्वायर्ड नहीं है। इसके अलावा यूसीएलए स्कूल ऑफ लॉ के प्रोफेसर एडम विंकलर का कहना है कि लॉफुल पॉलिसीज से अनलॉफुल पॉलिसीज को अलग करने की नाकामयाबी की वजह से सेकेंड अमेंडमेंट अपना रेलेवेंस खो चुका है। वो जुडिशियल सेकेंड अमेंडमेंट और एस्पिरेशनल सेकेंड अमेंडमेंट के बीच बढ़ते गैप पे एम्फसाइज करते हैं। जुडिशियल सेकेंड अमेंडमेंट का मतलब है कि कैसे कोर्ट्स कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को अपने डिसीजन में इंटरप्रेट करते हैं। दूसरी तरफ एस्पिरेशनल सेकेंड अमेंडमेंट का मतलब है कि कैसे इन अमेंडमेंट को पॉलिटिकल डिस्कशन में यूज किया जाता है। यही एस्पिरेशनल सेकेंड अमेंडमेंट खतरनाक है क्योंकि वो गन लॉस के सख्त खिलाफ है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है 2008 में सुप्रीम कोर्ट के district of Columbia versus Heller का लैंडमार्क जजमेंट। इस डिसीजन ने वॉशिंगटन डीसी में हैंडगन पे बैन को खारिज कर दिया और सेल्फ डिफेंस जैसी प्राइवेट पर्पसेस के लिए गन पोजेशन को एक इंडिविजुअल राइट डिक्लेयर कर दिया, जहां originally second amendment state security के लिए एक वेल आर्म्ड मिलिशिया की बात कर रहा था, वहीं उसका एक दूसरा पार्ट ये ऐड हुआ कि सिटीजन्स के आर्म्स बेयरिंग राइट्स को इन्फ्रिंज नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने प्राइवेट गन ओनरशिप के इस प्रोटेक्शन को दो साल बाद McDonald versus city of Chicago के केस में और भी एक्सपैंड करते हुए कहा कि स्टेट और लोकल गवर्नमेंट्स को भी सेकेंड अमेंडमेंट फॉलो करना पड़ेगा। वैसे तो हेलर केस में कोर्ट ने इंडिविजुअल राइट पे कई लिमिटेशंस लगाए थे और गन रेगुलेशन के कई पॉइंट्स को स्पेसिफाई किया था, जैसे government buildings, schools and polling places में उनका रिस्ट्रिक्शन। लेकिन कई केसेस में स्टेट लेजिस्लेचर्स कोर्ट के दिए हुए इस अथॉरिटी को एक्सरसाइज नहीं करते। कुछ लॉज तो ऐसे भी हैं जो गन राइट्स को सेकेंड अमेंडमेंट से भी ज़्यादा सिक्योर करते हैं।
फॉर एग्जाम्पल 40 से भी ज़्यादा स्टेट्स में प्रीएम्पशन लॉज गन रेगुलेशंस को लिमिट करते हैं। यहाँ तक कि ऑफिशियल्स द्वारा इन लॉज को चैलेंज करने पे फाइन्स और लॉ सूट्स भी लग सकते हैं। इसका मतलब है कि किसी भी स्टेट में चाहे मेजोरिटी गन रेगुलेशन ऑर्डिनेंस को पास करने के फेवर में हो, तो भी ये प्रीएम्पशन लॉज ऑफिशियल्स को एक्शन लेने से रोकते हैं। और इन लॉज का सबसे बड़ा फायदा उठाया है एनआरए, जो कि यूएस का main gun rights advocacy group है। दोस्तों 1871 में दो यूएस सिविल वॉर वेटरन्स ने मिलकर एनआरए स्टैब्लिश किया, जिसका मकसद था राइफल शूटिंग को साइंटिफिक बेसिस पे प्रमोट और इंकरेज करना। 1975 में एनआरए ने इंस्टीट्यूट फॉर लेजिस्लेटिव एक्शन नाम की अपनी एक लॉबिंग आर्म तैयार की, जो गवर्नमेंट पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करने के लिए डिजाइन की गई थी। इसके बाद 1977 में एनआरए ने अपनी पॉलिटिकल एक्शन कमेटी यानी कि पैक फॉर्म की, जिससे लेजिस्लेटर्स को फंड किया जा सके। एनआरए हर साल ऑफिशियली गन पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करने के लिए लगभग तीन मिलियन डॉलर खर्च करता है। वैसे ये फिगर सिर्फ रिकॉर्डेड कंट्रीब्यूटर्स को कवर करता है, तो आप सोच सकते हैं कि इंडिपेंडेंट कंट्रीब्यूशंस और पैक्स के थ्रू कितने एडिशनल ट्रांसफर्स होते होंगे। यही नहीं, एनआरए अपने मेंबरशिप के जरिए वोटिंग को भी अफेक्ट करता है। इसके कुछ हाई प्रोफाइल मेंबर्स रह चुके हैं, जैसे former president George H W Bush, currently former vice presidential candidate Sarah Palin और टॉम सेलेक और वुपी गोल्डबर्ग जैसे अभिनेता एनआरए के फेमस मेंबर्स में से हैं। एनआरए का सबसे बड़ा आर्गुमेंट यह है कि जितने गन्स होंगे उतना ही स्ट्रांग होगा यूएस। जी हाँ, सुनने में अजीब लग रहा होगा, लेकिन सेकेंड अमेंडमेंट का उनका इंटरप्रिटेशन काफ़ी डिस्प्यूटेड है। उनका मानना है कि यूएस कॉन्स्टिट्यूशन बिना किसी गवर्नमेंटल ओवरसाइट के यूएस सिटीजन्स को आर्म बियर करने की इजाज़त देती है। नेचुरली हर एक मास शूटिंग के बाद एनआरए की एक्टिविटीज़ पे सवाल उठाए जाते हैं, चाहे वो दिसंबर 2020 में Sandy Hook elementary school shooting हो या इस साल मई में हुई बफेलो सुपरमार्केट शूटिंग। पर हर बार वो गन ओनरशिप को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए लाए जाने वाले मेजर्स को स्ट्रांगली अपोज करते हैं। उसका पावर और इन्फ्लुएंस इस बात से चलता है कि वो बेझिझक ओपन कैरी लॉज सपोर्ट करता है, ऐसे लॉज जो गन ओनर्स को पब्लिकली बिना छुपाए गन कैरी करने की इजाज़त देते हैं। करेंटली यूएस के सभी 50 स्टेट्स में कंसील्ड हैंडगन कैरी करना अलाउड है। कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं जो स्टेट टू स्टेट वेरी करते हैं, लेकिन मिनिमम 20 ऐसे स्टेट्स हैं जहां ओपन या कंसील्ड फायरआर्म कैरी करने का परमिट नहीं लगता। पिछले महीने दुनिया हैरान रह गई जब यूएस सुप्रीम कोर्ट ने न्यूयॉर्क के एक पुराने लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताते हुए कहा कि लोगों को पब्लिकली गन्स कैरी करने के लिए कोई रीजन स्टेट नहीं करना पड़ेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यूएस के इस गन प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन है भी या फिर नहीं।
इनफैक्ट द ओपिनियन नाम का मशहूर अमेरिकन व्यंग्यात्मक न्यूज़पेपर हर मास शूटिंग के बाद एक ही हेडलाइन छपवाता है, no way to prevent this says only nation where this regularly happens. यानी जिस देश में यह हर रोज होता है उसी का कहना है कि इसे खत्म नहीं किया जा सकता। गन कंट्रोल सपोर्टर्स का मानना है कि सॉल्यूशन के रहते हुए भी यूएस एस्टैब्लिशमेंट इन्हें एक्सप्लोर नहीं करना चाहता। शायद इसीलिए शायद इसीलिए पिछले महीने अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन द्वारा रेटिफाई किया गया नया गन रिफॉर्म लॉ एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट की तरह देखा जा रहा है। दोस्तों 25 जून 2022 को लॉ में साइन किया गया ये गन कंट्रोल बिल शायद पिछले 30 साल का सबसे इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन है। ये यंग बायर्स पे टचर चेक्स इंपोज करेगा और स्टेट्स को उन अनरिलायबल या सस्पिशियस लोगों से गन्स कॉन्फिस्केट करने की परमिशन देगा। इस साल के दो बड़े ट्रेजेडीज यानी टेक्सास और बफेलो में हुए मास शूटिंग के बाद पास किए गए इस बिल के कुछ इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स हैं, जैसे कि 21 साल के नीचे बायर्स का और भी strict background check, mental health programs और स्कूल सिक्योरिटी अपग्रेड्स के लिए 15 बिलियन डॉलर की federal funding, unmarried intimate partner को अब्यूज करने के लिए कन्विक्टेड लोगों पे आर्म्स परचेज बैन। बाइडन ने असॉल्ट वेपन्स पे बैन और गन परचेज की लीगल एज को बदलने जैसे रिफॉर्म्स पे भी काम करने का वादा किया है, पर ऐसे वादों से America थक चुका है क्योंकि ये कभी पूरे नहीं होते। खैर, एक्सपर्ट्स के अनुसार ये बिल बेहद स्पेशल और सिग्निफिकेंट है क्योंकि इसे रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स दोनों का सपोर्ट मिला है। Historically Republican party mainly gun laws को स्ट्रेंथन करने के खिलाफ रही है और इसीलिए इसे नए लॉज को लेकर कुछ उम्मीदें हैं। आपको ये बताने की ज़रूरत है कि एनआरए इस बिल को अपोज करते हुए वही पुराना आर्गुमेंट सामने लाया है कि इन लॉज से गन वायलेंस को ख़त्म नहीं किया जा सकता। एनआरए का सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है, schools, market place, music festival, work place, हर जगह आर्म्ड सिक्योरिटी पर्सनल के नंबर को बांटते रहना। पर सच्चाई इससे बहुत दूर है। चलिए आपको यूरोप के एक छोटे से देश स्विट्जरलैंड का एग्जाम्पल देते हैं। यहाँ भी America की तरह गन कैरी करना अलाउड है, पर यहाँ का gun culture बिल्कुल अलग है। मिलिट्री सर्विस छोड़ने के बाद स्विस मैन को अपने वेपन्स रखने की परमिशन होती है। 8.6 मिलियन आबादी के इस देश में लगभग 2 लाख के पास फायर आर्म्स हैं। ये नंबर यूएस के कंपैरिजन में बहुत कम है, लेकिन फिर भी दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट है। इसके बावजूद स्विट्जरलैंड में लास्ट मास शूटिंग 2007 में हुई थी। इसके तुरंत बाद स्विस गवर्नमेंट स्ट्रॉन्ग लॉज ले आई, जैसे universal background checks, open carry laws पर रिस्ट्रिक्शंस और बिना यूज के लोडेड गन्स पे बैन। एनालिस्ट का मानना है कि ऐसे गन लॉज अगर यूएस में भी लागू किए जाए तो शायद गन वायलेंस के इस महामारी को रोका जा सकता है। सिर्फ स्विट्जरलैंड ही नहीं, ऑस्ट्रेलिया भी अपने गन कंट्रोल को लेकर काफ़ी सीरियस रहा है। ऑस्ट्रेलिया का नेशनल फायर आर्म्स एग्रीमेंट यानी कि एनएफए असॉल्ट राइफल्स और ऑटोमेटिक गन्स के प्राइवेट ओनरशिप को रेस्ट्रिक्ट करता है। यहाँ तक कि वहाँ की गवर्नमेंट ने बाईबैक स्कीम के थ्रू 300 मिलियन यूएस डॉलर खर्च करके 6,50,000 फायर आर्म्स परचेज किए हैं। इस स्कीम के बाद ऑस्ट्रेलिया में कोई भी ऐसा मेजर गन वायलेंस इंसिडेंट नहीं हुआ है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि यूएस के केस में जो सबसे ज़रूरी है वो है गन्स को लेकर एक कल्चरल चेंज। दूसरे मेजर्स के साथ ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि लोग गन कल्चर के सोशल कॉस्ट को रिकॉग्नाइज करें, तभी शायद इन ट्रेजेडीज से छुटकारा मिलेगा। तो दोस्तों, ये था एक डिस्कशन यूएस के गन प्रॉब्लम पे, और जैसे कि हमने वीडियो के पहले भाग में डिस्कस किया कि इस वीडियो की रेलेवेंस UPSC Mains के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा है, और इसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए एक क्वेश्चन हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसको आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, discuss the relevance of the gun control bill that was signed into law by the American president in June this year. And with this question my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ साझा करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।